इस वीडियो में मैं बेंगलोर के उन मंदिरों की मूर्तियों को दिखाना चाहता हूँ जो काले पत्थर से बनी है। तो इस काले रंग के पीछे क्या मान्यता है? मान्यता है कि जैसे शालिग्राम काले रंग के होते हैं, वो विष्णु के रूप कहे जाते हैं, भगवान विष्णु के रूप कहे जाते हैं। वो एक चिंतन के हिसाब से ईश्वर के रूप है। तो ईश्वर को उसी तरह काले रूप में भी दिखाया जाता है। तो हनुमान जी या शिव, भगवान शिव, माता पार्वती, भगवान गणेश, ये सभी की काली मूर्तियाँ मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। मान्यता है कि जब इन मूर्तियों की स्थापना की जाती है और पवित्र मंत्रोच्चार से उनमें प्राण प्रतिष्ठा की जाती है तो वह काला रंग आपकी निगेटिविटी को सोखने वाला होता है। आपके भीतर जो भी निगेटिव चीज़ है वो दूर करने वाला होता है। इस, इन काली मूर्तियों के पीछे यही तर्क है। तो फिर आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि काले रंग के कपड़े क्यों निगेटिव माने जाते हैं? तो काले रंग के कपड़ों में क्या एक वर्ग का मानना है कि काले रंग के कपड़े निगेटिव ऊर्जा वाले हैं, तो क्यों? उनकी सारी ऊर्जा प्रकाश प्रकाश के सारे रंग वो सोख लेता है काला कपड़ा। तो जब सारी ऊर्जा सारे रंग सोख लेगा, सात रंग होते हैं प्रकाश के, सातों रंग जब वो सोख लेगा तो काला दिखाई देगा। उसके उल्टा सफ़ेद रंग जो है सारे प्रकाश को परावर्तित कर देता है, इसलिए सफ़ेद दिखता है। ये तो सभी जानते हैं। तो वह सारा, सारे प्रकाश के रंग सोखता है तो उसमें गर्मी ज़्यादा होती है, तो काले रंग के कपड़ों में पहनने से ज़्यादा गर्मी होती है, इसलिए उनको निगेटिव कहा जाता है। ये एक वर्ग का मानना है। तो लेकिन विज्ञान भी यही मानता है कि प्रकाश आ, की सारे प्रकाश के सारे रंग जब सोखता है काले रंग का कपड़ा तो उसमें गर्मी ज़्यादा होती है। तो ये है। बहरहाल चले, नमस्कार, मैं हूं Vinay Bihari Singh, मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। चलिए चलते हैं और बेंगलोर के इस बहुत ही पवित्र मंदिर की मूर्तियों को देखते हैं। रात का समय है और हम हनुमान जी के इस पवित्र मंदिर में प्रवेश कर रहे हैं।
चलिए नज़दीक से हनुमान जी की मूर्ति को देखते हैं। सुंदर काले पत्थरों से बनी हुई हनुमान जी की मूर्ति। ये दीवार पर हनुमान जी का चित्र और कन्नड़ में लिखा हो, लिखे हुए मंत्र। चलिए इस मंदिर के बाहर परिसर में, इसी मंदिर के परिसर में बांसुरी लिए हुए भगवान कृष्ण की मनोहारी मूर्ति देखते हैं और भगवान हनुमान जी का की विशाल मूर्ति देखते हैं। ये है बांसुरी हाथ में लिए हुए भगवान कृष्ण और ये कामधेनु गाय कहते हैं। ये हनुमान जी की विशाल मूर्ति, जिनकी विशालता का कोई अंत नहीं है। शास्त्र इनको अगम अपार कहते हैं। ये मंदिर के इनकी नक्काशी और ठीक इसके सामने एक और मंदिर है जिसमें ये शिवलिंग है और उस पर कई फनों वाले नाग आप देख रहे हैं। अब इसके बगल वाले मंदिर में ये देखें माता पार्वती का काली, काले पत्थरों की मूर्ति और ये है भगवान गणेश की अत्यंत पवित्र काले पत्थरों की मूर्ति। ये याद दिला दें, ये जैसा कि आप देख रहे हैं माँ काली का रंग भी काला दिखाया जाता है और वह भी अत्यंत पवित्र है और तारनहार है। अब आइए इन काले पत्थरों की महिमा क्या है जब ये देवता के रूप में आ जाते हैं। कहा गया है कि इन पत्थरों से जब देव मूर्तियां बनाई जाती हैं तो इनमें चूँकि प्राण प्रतिष्ठा होती है तो कॉस्मिक एनर्जी, ब्रह्मांडीय ऊर्जा का पवित्रतम रूप इसमें समा जाता है और निरंतर बढ़ता जाता है। तो जब भक्ति इन मूर्तियों के सामने खड़े होते हैं तो वह अत्यंत पवित्र और निगेटिविटी को काट, ख़त्म करने वाली, नकारात्मकता को ख़त्म करने वाली बातों को हमारे भीतर से ऊर्जा हमारे भीतर प्रवेश करती है। इसीलिए कहते हैं कि किसी भी मंदिर में जब आप जाएं तो तुरंत प्रणाम करके वापस ना आएं, थोड़ी देर वहाँ रुकें, थोड़ी देर बैठें और या तो मंत्र का जाप करें या फिर आप ध्यान करें, मेडिटेशन करें। तो मेडिटेशन करने के बाद आप महसूस करेंगे कि यह एक सुखद अनुभूति है। अगर मंदिर में बैठने की जगह नहीं है, काफ़ी भीड़ है, तो खड़े होकर ही मंत्र का जाप करें और या फिर वहाँ मेडिटेशन करें। इससे उस मंदिर के वाइब्रेशन, जो अत्यंत पवित्र वाइब्रेशन या स्पंदन है, वो हमारे शरीर में जाता है और ब्रह्मांडीय ऊर्जा का पवित्रतम रूप जो इन मूर्तियों से निकलता रहता है, वह भी हमारे भीतर प्रवेश करता है, हमारे मन को शुद्ध करता है, मन मस्तिष्क को शुद्ध करता है, हमारे शरीर के भीतर के अवयवों को अत्यंत पवित्र करता है। इसीलिए वहाँ थोड़ी देर तक किसी भी मंदिर में जाएं तो थोड़ी देर तक रुकें और उसका स्पंदन, उसका वाइब्रेशन स्वीकार करें। नमस्कार।